microsoft excel में आज हम सीखेंगे राउंड ऑफ फार्मूला का इस्तेमाल करना। यह है पार्ट नाइन, आप देख रहे हैं Subjectgo, मैं हूं राजकुमार सिंह। तो आइए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो ये है excel शीट और यहाँ पे मैंने कुछ नंबर ले रखे हैं, जैसे कि यहाँ पे उनतीस रुपये है, छः सौ उनचालीस रुपये, आठ सौ पचहत्तर और सब में ये कुछ पैसे भी हैं। अब मैंने इस नंबर को यहाँ पे राउंड ऑफ किया है कि मुझे कितने देने होंगे, जैसे कि किसी को उनतीस रुपये सात सौ चौंसठ पैसे मैंने लिए हैं तो उसको कितने देने होंगे, तीस रुपये, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट के बाद की वैल्यू अगर पाँच से बड़ी होती है या पाँच से ज़्यादा होता है, यानी कि आधा या आधे से ज़्यादा होता है, तो उसमें एक रुपये बढ़ा देते हैं, ठीक, वो हो जाता है तीस रुपये। हिसाब इस तरह से होता है सीधा। अब ये समझते हैं कि राउंड ऑफ फार्मूला करता क्या है, इसके बारे में सबसे पहले तो देखिए, राउंड ऑफ फार्मूला से आप जो है पॉइंट की बाद की वैल्यू पाँच से बड़ा हो या छोटा उसमें एक बढ़ा सकते हैं, इसलिए लेते हैं राउंड ऑफ फार्मूला। राउंड फॉर्मूले में क्या होता है, अगर पॉइंट की बाद की वैल्यू पाँच से बड़ी संख्या है, यानी कि पाँच से बड़ा है, आधे से ज़्यादा है, तो ही उसमें जो है एक बढ़ता है, यानी कि राउंड फॉर्मूले के अंदर। लेकिन यहाँ पे राउंड ऑफ फार्मूला है, इसलिए यहाँ पे अगर वैल्यू पॉइंट के बाद छोटी हो या बड़ी, एक रुपये जो है बढ़ जाएगा। राउंड ऑफ फॉर्मूले से आप पॉइंट से पहले की वैल्यू को भी राउंड कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको जो है लगाना होगा प्लस वन प्लस टू या फिर माइनस वन माइनस टू। तो चलते हैं, देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको ये समझा देता हूँ, जैसे यहाँ पे ये किया हुआ है। तो यहाँ पे है राउंड अप और उसके बाद जीरो है। तो ये क्या किया यहाँ पे, इसने देखा कि पॉइंट की बाद की वैल्यू जो है वो पाँच से बड़ी संख्या या छोटी, बड़ी होगी तो भी छोटी होगी तो भी, यहाँ पे एक रुपये बढ़ा दिया जाएगा। उनतीस रुपये है तो तीस रुपये हो गया, यहाँ पे छः सौ उनचालीस है तो छः सौ चालीस रुपये हो गया, आठ सौ पचहत्तर पॉइंट चार सौ बत्तीस, आठ सौ पचहत्तर पॉइंट चार सौ बत्तीस रुपये है, लेकिन यहाँ पे आठ सौ छिहत्तर रुपये कर दिया। एक रुपये इसने फिर क्यों बढ़ाया, जबकि पॉइंट की बाद की वैल्यू पाँच से बड़ी संख्या नहीं है तो भी, इसलिए क्योंकि ये फॉर्मूला है राउंड अप, ये आगे की तरफ चलता है, पीछे का ये नहीं देखेगा, ये सिर्फ आगे की तरफ ही देखता है, तो ये आगे की तरफ कैलकुलेट करता है। उसके बाद अगर इसमें आप टू लगा देते हैं, जीरो की जगह टू लगा देते हैं राउंड अप में टू, तो इसका क्या मतलब हो जाएगा, टू या वन या थ्री या फोर लगा देते हैं। टू में आपको पता है कितने नंबर कैलकुलेट करते हैं, अगर नहीं पता तो देखिए ये मैंने आपको चार्ट दिखाया था कि जब आप टू लिखते हैं यहाँ पे तो तीन नंबर कैलकुलेट करते हैं। तो ये चार्ट आपको याद करके रखना है, ये दोनों चार्ट, तभी आप जो है एडवांस यूज़ कर पाएंगे इन फॉर्मूलों का। तो तीन नंबर, तो यहाँ पे तीन नंबर कैसे कैलकुलेट करेगा वो देख लेते हैं। अब यहाँ पे तीन नंबर कैलकुलेट तो ये नहीं करेगा क्योंकि ये प्लस की वैल्यू है, अगर माइनस का होता तो ये कैलकुलेट कर सकता था। तो अब ये क्या करेगा, ये करेगा क्या, ये यहाँ पे ये दिखेगा कि उनतीस के बाद आपको कितनी वैल्यू लेना है, इस बेस पे ये काम करेगा। तो इसने देखा कि उनतीस के बाद आपको जो है दो वैल्यू चाहिए क्योंकि आपने टू लिखा है फॉर्मूला के अंदर, तो इसने दे दिया उनतीस पॉइंट सेवन सेवन, दो वैल्यू यहाँ पे दे दिया। उसके बाद यहाँ पे है छः सौ उनचालीस पाँच सौ तिरपन। तो इसने जो है एक वैल्यू यहाँ पे बढ़ा के दे दिया आपको, क्योंकि पॉइंट की बाद की वैल्यू पाँच से बड़ी संख्या है तो इसलिए यहाँ पे ये बढ़ा लिया वन और टू में जाके। लेकिन इसमें यहाँ पे नहीं बढ़ाएगा, जब जीरो आप लगाएंगे तो यहाँ पे नहीं देखेगा ये कि पाँच से छोटी है संख्या या बड़ी, छोटी होगी तो भी बड़ी होगी तो भी सब में एक एक बढ़ाते चला जाएगा। लेकिन जब आप एक लिखेंगे दो लिखेंगे फॉर्मूले के अंदर तो ये इस बेस पे काम करेगा। ये देखेगा कि पॉइंट से बाद की वैल्यू अगर बड़ी संख्या है तो उसको नंबर जो ला के देंगे वो उसमें एक बढ़ा भी देंगे, ठीक। तो इस तरह से नंबर यहाँ पे बढ़ के आपको मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे पाँच और छः है तो छः जो है पाँच से बड़ी संख्या है तो उसको इसने सात कर दिया, एक रुपये बढ़ा दिया, छः की जगह सात। इसी तरह से अगर आप यहाँ पे तीन लिख देते हैं, तीन यहाँ पे लगा देते हैं, जैसे कि यहाँ पे तीन लगा दिया हमने और इसको ड्रैग करते हैं तो देखिए तीन संख्या इसने दे दिया, सात सौ अस्सी पॉइंट पाँच सौ बासठ, तो तीनों नंबर यहाँ पे ला के दे दिया बिल्कुल सेम इस तरह से, ठीक। तीन संख्या दिया है तो सेम दे दिया है ताकि आप इसमें समझ सकते हैं पूरा देख के। उसके बाद माइनस वन या माइनस टू लगाएंगे तो क्या होगा वो देख लेते हैं। यहाँ पे दिया हुआ माइनस वन, माइनस वन का मतलब क्या हो जाता है कि पॉइंट से पहले की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए हम माइनस का साइन लगाते हैं। तो इसने देखा कि यहाँ पे उनतीस है तो तीस रुपये कर दिया, छः सौ उनचालीस है तो छः सौ चालीस रुपये कर दिया, आठ सौ पचहत्तर है तो यहाँ पे कर दिया आठ सौ अस्सी, पाँच सौ चौवालीस है तो पाँच सौ पचास। सबसे मेन जो इसमें इम्पोर्टेंट है वो है ये जीरो लगा के कैलकुलेट करने वाला। तो मैं इसके बारे में आपको सिखाता हूँ, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ सबको। यहाँ पे यहाँ पे लिखेंगे इक्वल राउंड अप, यहाँ पे नीचे आ रहा है फॉर्मूला, ले लेंगे इसको और नंबर को सेलेक्ट करेंगे, कोमा, नंबर ऑफ डिजिट कितने नंबर से राउंड अप करना है, मैंने दिया जीरो से करना है मुझे, और एंटर। तो इसने यहाँ पे बढ़ा दिया उनतीस रुपये को तीस रुपये कर दिया है, पाँच सौ चौवालीस को पाँच सौ पैंतालीस, इसमें भी एक रुपये बढ़ा दिया, जबकि पॉइंट के बाद की वैल्यू पाँच से छोटी संख्या तो भी, क्योंकि ये राउंड अप फॉर्मूला है, ये आगे की तरफ चलता है। उसके बाद अगर आपने कहा कि मैं यहाँ जीरो की जगह वन या टू लगा दूँ तो क्या होगा, वो भी करके देख लेते हैं। राउंड अप, और यहाँ पे लगा देते हैं नंबर सेलेक्ट करने के बाद वन, ब्रैकेट क्लोज और एंटर। तो यहाँ पे ये ये देता है कि आपको पॉइंट के बाद कितनी वैल्यू चाहिए। पॉइंट के बाद मुझे एक वैल्यू चाहिए तो इसने दे दिया पॉइंट के बाद एक लाके। और ये साथ में ये भी देखेगा कि अगर पॉइंट के बाद की वैल्यू पाँच से बड़ी संख्या है तो एक वैल्यू बढ़ा के देगा ये। जैसे कि सात है तो सात की जगह आठ दिया है, छः सौ उनचालीस है तो छः सौ उनचालीस पॉइंट छः दिया है, जबकि यहाँ पे पाँच पाँच है तो पाँच जो है बड़ी संख्या में आया गिनती, तो इसलिए यहाँ पे छः दे दिया। ये चार जो है ये छोटी संख्या है यहाँ पे, लेकिन तो भी इसको देखिए यहाँ पे बढ़ा दिया है क्योंकि राउंड ऑफ फॉर्मूला है तो एक बढ़ा के ही देगा। उसके बाद यहाँ पाँच सौ चौवालीस है और यहाँ दो सौ चौंतीस है, तो इसने दो की जगह मुझे तीन ला के दिया है, एक वैल्यू यहाँ पे भी बढ़ा दिया है क्योंकि राउंड ऑफ फॉर्मूला है तो इसलिए ये यहाँ पे बढ़ा देगा। उसके बाद अगर आपने कहा कि अगर मैं यहाँ पे माइनस लगा दूँ, यानी कि पॉइंट से पहले की वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए इसको ऑर्डर दूँ तो क्या करेगा, तो उसके लिए भी चेक कर लेते हैं। इक्वल राउंड अप, ये नंबर सेलेक्ट करेंगे कोमा, यहाँ पे दे देंगे माइनस टू। मैंने माइनस टू दिया, आप minus one two three four जो भी लेना चाहे ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे इसने इस तरह से कैलकुलेट किया है, ठीक। छः सौ उनचालीस की जगह सात सौ यहाँ पे दे दिया है, आठ की जगह हमें दे दिया है नौ सौ। ये कैसे कैलकुलेट किया है इस बेस को समझ लेते हैं। यहाँ पे ये दे रहा है कि यहाँ पे तीन वैल्यू हमने दिया, लेकिन तीन वैल्यू तो यहाँ है नहीं, तीन वैल्यू नहीं है तो इसलिए इसने क्या किया है, फॉर्मूला में हमने लिखा है दो, तो ये पॉइंट के पहले की दो वैल्यू को देखेगा। तो दो वैल्यू कौन सी है, टू और नाइन है इसमें, तो दोनों को जीरो कर दिया और तीसरा वैल्यू मिला नहीं तो तीसरे वैल्यू के जगह इसने वन लिख दिया, तो ये यहाँ पे सौ हो गया। उसके बाद ये सात सौ कैसे कर दिया वो देखते हैं। यहाँ पे नाइन और थ्री ये दोनों को जीरो कर दिया और नाइन जो है वो इसमें पाँच से बड़ी संख्या है, तो इसलिए इसने एक यहाँ पे क्या किया है, बढ़ा दिया, छः में एक अंक बढ़ा के सात कर दिया और बाकी यहाँ पे दो जीरो लगा दिया, क्योंकि फॉर्मूला के अंदर दो लिखा हुआ है कि पॉइंट से पहले की दो वैल्यू को कैलकुलेट करें। उसके बाद यहाँ पे भी समझ लेते हैं, यहाँ पे भी है कि यहाँ पे पाँच से बड़ी संख्या है तो आठ की जगह नौ कर दिया और यहाँ पे दो जीरो लगा दिया इसने। तो इस तरह से ये फॉर्मूला काम करता है। इस तरह के फॉर्मूले को सीखने के लिए आप जो है इसको बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो जाके आप अच्छे से इस फॉर्मूले को सीख पाएंगे। तो excel में आज की इस video में हमने सीखा राउंड ऑफ फॉर्मूले का यूज़ करना। आगे के नेक्स्ट video में मैं आपको सिखाऊंगा राउंड डाउन फॉर्मूले का यूज़ करना। फिलहाल के इस video में इतना ही। इसी तरह की और भी video देखने और सीखने के लिए अगर अभी तक आपने Subjectgo चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो video के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा के Subjectgo चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साइड में दिए बेल आइकन को भी दबा दीजिए और इस video को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और देखते रहिए Subjectgo और सीखते रहिए।